नमस्कार साथियों, मैं शिखा पालीवाल अपने चैनल हिंदी विषय एवं सफलता में आपका हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। हम पढ़ रहे हैं मोहन राकेश द्वारा रचित नाटकआधे-अधूरे। यह नेट परीक्षा की इकाई आठ में सम्मिलित है, यानी सिलेबस में सम्मिलित है। साथ ही ये बी और M. A. के पाठ्यक्रम में भी लगा हुआ है। तो जो लोग प्राइवेट तैयारी कर रहे हैं वह भी यदि पूरा पढ़ना चाहें तो आपको ये पूरा इस चैनल पे मिल जाएगा। और अब तक हम पढ़ चुके हैं कि जो सावित्री और महेंद्र नाथ हैं, दोनों के बीच तनाव की स्थिति चल रही है। दोनों के बीच नहीं बल्कि उनके पूरे जो घर का वातावरण है तनावपूर्ण है। सावित्री उम्र के इस पड़ाव पर तनावों को झेलते झेलते टूट चुकी है। वह चाहती है कि पूरी जीवन यदि उसने समझौते करते हुए ही गुजार दिया, दूसरों के लिए कमाते कमाते और अपने आप को खर्च करते करते ही, देखिए पैसा ही खर्च नहीं होता, व्यक्ति का भी बहुत कुछ खर्च हो जाता है जो वापस नहीं आता। अपने लिए सुकून का कुछ पल वह तलाशना चाहती है और इसी क्रम में वह अपने पुराने मित्र जगमोहन से मिलती है। तभी जो एक और उनके मित्र हैं जुनेजा, जो कि महेंद्र नाथ के रिश्तेदार हैं या कह लीजिए महेंद्र नाथ के खास मित्र हैं, जिसके साथ उसने कारोबार शुरू किया था और अब वह घाटा हो गया उसमें उसको, और महेंद्र जुनेजा के घर ही जाकर महेंद्र नाथ चले जाते हैं जब सावित्री से झगड़ा होता है। अब सावित्री जगमोहन के साथ घूमने गई हुई हैं, बड़ी लड़की चाय बना रही है, जुनेजा आ जाते हैं घर पे। उसके आगे का यह वार्तालाप है। आइए जानते हैं कि आगे क्या होता है। क्या सावित्री इस घर को छोड़ के जा पाती है, अपनी नई जिंदगी की शुरुआत कर पाती है, या सामान्यतः आम लोगों की तरह इसी में उलझकर जीवन भर के लिए रह जाती है। आगे पढ़ते हैं। बड़ी लड़की जुनेजा पूछता है कि इतनी चाय क्यों बनाई थी? यह मैंने बनाई थी क्योंकि क्योंकि सोच रही थी कि जुनेजा वे लोग जल्दी चले गए होंगे, सावित्री को पता था ना मैं आने वाला हूँ। बड़ी लड़की पता था। जुनेजा यह भी बताया नहीं मुझे अशोक ने, पर उसके लहजे से ही मुझे लग गया था। फिर जैसे कोई बात समझ में ना आ जाने से, अच्छा अच्छा काफी समझदार लड़का है। बड़ी लड़की चीनी कितनी? चीनी बिल्कुल नहीं, मुझे मना है चीनी। वह शायद इसलिए मुझे वापस ले चलना चाहता था कि उसे मालूम होगा जगनमोहन का दूध हमेशा जितना। कुछ नमकीन लाऊं अंदर से? नहीं, बैठ जाइए। ओ हाँ। वहीं एक कुर्सी खींचकर बैठ जाता है। बड़ी लड़की एक प्याली उसे देकर दूसरी प्याली खुद लेकर बैठ जाती है। कुछ पल की खामोशी। बड़ी लड़की कहाँ कहाँ घूम आए इस बीच? सुना था कहीं बाहर गए थे। हाँ बाहर गया था, पर किसी नई जगह नहीं गया था। सुषमा का क्या हाल है? ठीक ठाक है, अपने घर में कोई बच्चा बच्चा अभी नहीं? यानी उसकी लड़की के, जुनेजा की लड़की के विषय में विन्नी पूछ रही है। उसके पिता का पहले उसके साथ कारोबार था तो सब बहुत अच्छे से जानती है। फिर कुछ पल खामोशी।
आप तो बिल्कुल चुप बैठे हैं, कोई बात कीजिए ना। जुनेजा, क्या बात करूँ? लड़की, कुछ भी सोचकर तो बहुत सी बातें आया था, सावित्री होती तो शायद कुछ बात करता भी, पर अब लग रहा है बेकार ही है सब बात। कुछ पल की खामोशी, दोनों लगभग एक साथ अपनी अपनी प्यालियाँ खाली कर कर रख देते हैं। बड़ी लड़की, एक बात पूछूं, डैडी को फिर से वही दौरा तो नहीं पड़ा ब्लड प्रेशर का? यह भी पूछने की बात है। लड़की, आप उन्हें समझाते क्यों नहीं? जुनेजा, कोई समझा सकता है उसे? वह इस औरत को इतना चाहता है, इतना चाहता है अंदर से कि। बड़ी लड़की, यह आप कैसे कह सकते हैं? तुझे लगता है यह बात सही नहीं है? लड़की, कैसे सही हो सकती है? आप नहीं जानते हमने इन दोनों के बीच क्या क्या गुजरते देखा है इस घर में। जुनेजा, देखा जो कुछ भी हो, इतने साधारण ढंग से उड़ा देने ली इतने साधारण ढंग से उड़ा देने वाली बात नहीं है अंकल। मैं यहाँ थी तो मुझे कई बार लगता था कि मैं घर में नहीं चिड़ियाघर के एक पिंजरे में रहती हूँ, जहाँ आप शायद सोच रहे, सोच भी नहीं सकते कि क्या क्या होता है यहाँ। डैडी का चीखते हुए मम्मा के कपड़े तार तार कर देना, उनके मुंह पर पट्टी बांधकर उन्हें कमरे में, बंद कमरे में पीटना, खींचते हुए गुसल खाने में कमोड़ पर ले जाकर सिहर कर। मैं तो बयान भी नहीं कर सकती कि कितने कितने भयानक दृश्य देखे हैं मैंने इस घर में। कोई भी बाहर का आदमी उस सबको देखता जानता तो यही कहता कि क्यों नहीं बहुत पहले ही ये लोग डॉट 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 यानी कि अलग हो गए। देख लिए, देखिए सावित्री के चरित्र के विषय में कुछ भी कहने से पहले इन लाइनों के माध्यम से आप सावित्री की स्थिति को समझने की कोशिश करिए कि एक तो वो महेंद्र नाथ जी कुछ कमाते नहीं हैं, ठीक है, घर बैठे हैं और सावित्री के साथ इस तरीके का गलत व्यवहार भी उन्होंने अपनी जिंदगी में किया है। उसके बावजूद सावित्री उस महेंद्र नाथ सहित पूरे परिवार का खर्चा उठा रही है। प्रश्न ये है कि परिवार को चलाने की जिम्मेदारी क्या केवल सावित्री की है, महेंद्र नाथ की नहीं है? ठीक है, व्यापार में घाटा हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन क्या एक छोटी सी दुकान भी नहीं खोल के कमा सकता वह? नहीं कमाएगा। वह अपनी पत्नी पर अपनी भड़ास, अपनी हीन भावना और उसे दबाने की कोशिश करता है। तूने कोई नई बात तो बताई नहीं कोई। महेंद्रनाथ खुद खुद मुझ खुद मुझे बताता रहता है यह सब। बताते रहे हैं, फिर भी आप कहते हैं कि जुनेजा, फिर भी कहता हूं कि वह इसे बहुत प्यार करता है। कैसे कहते हैं ये आप, जो आदमी आदमी जो रात दिन एक दूसरे की जान नोचने में लगे रहते हो। मैं दोनों की नहीं, एक की बात कर रहा हूं। तो आप सचमुच मानते हैं कि? जुनेजा, बिल्कुल मानता हूं, इसलिए कहता हूं कि अपनी आज की हालत के लिए जिम्मेदार महेंद्रनाथ खुद है। अगर ऐसा ना होता तो आज सुबह से ही रिरिया कर मुझसे ना कह रहा होता कि जैसे भी हो मैं इससे बात करके इसे समझाऊं। मैं इस वक्त यहाँ ना आया होता तो पता है क्या होता, क्या होता।
महेंद्र खुद यहाँ चला आया होता बिना परवाह किए कि यहाँ आकर इस ब्लड प्रेशर में उसका क्या हाल होगा, और ऐसा पहली बार ना होता। तुझे पता है मैंने कितनी मुश्किल से समझा बुझाकर उसे रोका है। मैं ही जानता हूँ मेरे मन की कहीं थोड़ा सा भरोसा बाकी था कि शायद अब भी कुछ हो सके, मेरे बात करने से ही कुछ बात बन सके, पर आकर बाहर न्यू इंडिया की गाड़ी खड़ी देखी तो मुझे लगा कि नहीं, कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता। बात करके मैं सिर्फ अपने को, मेरा ख्याल है चलना चाहिए मुझे अब। जाते हुए मुझे उसके लिए दवाई भी ले जानी है। अच्छा, बाहर के दरवाजे की तरफ चल देता है। बड़ी लड़की अपनी जगह पर जड़ सी खड़ी रहती है, फिर दो एक कदम उसकी तरफ बढ़ जाती है। अंकल कहो, आप जाकर डैडी को यह बात बता देंगे? कौन सी? यही कि जगमोहन अंकल के आने की। क्यों नहीं बतानी चाहिए? ऐसा है कि जुनेजा हल्के से आंखें मूंद कर खोलता है, मैं ना भी बताऊं शायद, पर कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला इससे, तू बैठ जा। अंकल, हाँ बेटे, सचमुच कुछ नहीं हो सकता क्या? एक दिन के लिए हो सकता है, शायद दो दिन के लिए हो सकता है, पर हमेशा के लिए कुछ भी नहीं। तो उस हालात में क्या यह बेहतर नहीं कि बाहर से स्त्री का स्वर सुनाई देते हैं, छोड़ दे मेरा हाथ, छोड़ भी। आ गई गई हैं वे लौट कर। हाँ। बाहर जाने के बजाय होठ चबाता डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ जाता है। स्त्री छोटी लड़की के साथ आती है, छोटी लड़की उसे वहां से बाहर खींच रही है। चलती क्यों नहीं तुम मेरे साथ, चलो ना। सावित्री, तू हटेगी या नहीं? नहीं हटूंगी, उस वक्त तो घर पर नहीं थी और अब कहती हो मेरी बाह छोड़, नहीं छोड़ूंगी। नहीं छोड़ेगी? बड़ा जौम चढ़ने लगा है तुझे। हाँ चढ़ने लगा है। जब जब कोई बात करता है मुझसे, यहाँ किसी को फुर्सत भी नहीं होती कि चलकर उससे पूछने की। उन्हें सांस तो लेने दे, अभी घर में दाखिल हुई है ना कि तूने, बड़ी लड़की कहती है। छोटी लड़की, तुम बात मत करो, मिट्टी के लौंदे की तरह हिली नहीं। तब मैंने कहा। सावित्री उसे फ्रॉक से पकड़, फिर से कह जो तूने कहा। छोटी लड़की अपने को छुड़ाने के लिए संघर्ष करती, क्या कहा है मैंने, पूछो इनसे, जब आकर इन्हें बताया तो। सावित्री उसे चपत जड़ती है, तू कह तो फिर से एक बार वही बात। पल भर की खामोशी जिसमें सबकी नजरें स्थिर रहती हैं, छोटी लड़की स्त्री पर और शेष सबकी छोटी लड़की पर। छोटी लड़की आवेश से बेबस, मिट्टी के लौंदे, सबके सब मिट्टी के लौंदे। जुनेजा, छोड़ दो लड़की को सावित्री, उस पर इस वक्त पागलपन सवार है, इसलिए आप मत पड़िए बीच में। जुनेजा, देखो सावित्री, आपसे कहा है आप मत पड़िए बीच में, मुझे अपने घर में किससे किस तरीके से बात करनी है ये मैं औरों से बेहतर जानती हूँ। इस वक्त चुपचाप चली जा कमरे में, मुंह से एक लफ्ज भी और कहा तो खैर नहीं तेरी। छोटी लड़की के केवल होठ हिलते हैं, शब्द उसके मुंह से कोई नहीं निकल पाता। वह घायल नजर से स्त्री की ओर देखती हुई उसी तरह खड़ी रहती। जा इस कमरे में, सुना नहीं। छोटी लड़की फिर भी खड़ी रहती, नहीं जाएगी। छोटी लड़की दांत पीसकर बिना कुछ कहे एकाएक झटके से अंदर कमरे में चली जाती है। स्त्री जाकर पीछे से दरवाजे की कुंडी लगा देती है। तुझे समझूंगी अभी थोड़ी देर में। बड़ी लड़की बैठी है अंकल। जुनेजा, नहीं मैं अभी जाऊंगा।
इस सावित्री, आपको कुछ बात करनी थी मुझसे, बताया था इसने। जुनेजा हाँ पर इस वक्त तुम ठीक मूड में नहीं हो। हाँ मैं बिल्कुल ठीक मूड में हूँ, बताइए आप। अंकल कह रहे थे डैडी की तबीयत ठीक नहीं है, घर से जाकर तबीयत ठीक कब रहती है उनकी, हर बार का यही किस्सा नहीं है। बड़ी लड़की, तुम थकी हुई हो, अच्छा होगा जो भी बात करनी है वो बैठकर आराम से कर लो। सावित्री, मैं बहुत आराम में हूँ, बताइए आप। जुनेजा, ज्यादा बात अब नहीं करना चाहता, सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूँ तुमसे। सावित्री, कहिए। जुनेजा, तुम किसी तरह छुटकारा नहीं दे सकती उस आदमी को। सावित्री, छुटकारा? मैं उन्हें? कितनी उल्टी बात है। उल्टी बात नहीं, तुमने जिस तरह बाँध रखा है उसे अपने साथ, उन्हें बाँध रखा है मैंने अपने साथ, सिवाय आपके कोई नहीं कह सकता यह बात। जुनेजा, क्योंकि कोई और जानता भी तो नहीं उतना उसे जितना मैं जानता हूँ। आप हमेशा यही मानते हैं कि आप बहुत ज्यादा जानते हैं, नहीं? जुनेजा, महेंद्रनाथ के बारे में हाँ, और जानकर ही कहता हूँ कि तुमने इस तरह सिकंजे में कस रखा है उसे कि वह अब अपने दो पैरों पर चल सकने लायक भी नहीं रहा। सावित्री, अपने दो पैरों पर? अपने दो पैर कभी थे भी उनके पास? कभी की बात क्यों करती हो? जब तुमने उसे जाना तब से दस साल पहले से मैं उसे जानता हूँ, इसलिए शायद जब मैंने जाना तब तक अपने दो पैर रहे हैं, रहे ही नहीं उसके पास। पुरुष जुनेजा, मैं जानता हूँ सावित्री कि तुम मेरे बारे में क्या क्या सोचती और कहती हो, जरूर जानते होंगे, लेकिन फिर भी कितना कुछ है जो सावित्री कभी किसी के सामने नहीं कहती। जैसे जैसे पर बात तो आप करने आए हैं। जुनेजा, नहीं पहले तुम बात कर लो, तू बेटे जरा उधर चली जा थोड़ी देर। स्त्री, सुन लेने दीजिए इसे भी, अगर मुझे बात करनी है तो। जुनेजा, ठीक है यहीं रह तू बिन्नी, पर मैं सोचती हूँ कि मैं चाहती हूँ कि तू यहाँ रहे तो किसी वजह से ही चाहती हूँ। बड़ी लड़की आहिस्ता से आंखें झपकाकर उन दोनों से थोड़ी दूर डाइनिंग टेबल की कुर्सी पर जा बैठती है। जुनेजा, बैठ जाओ तुम, कहता हुआ खुद सोफे पर बैठ जाता है। स्त्री एक मूढ़ा ले लेती है। ये कह डालो अब जो भी कहना है तुम्हें। कहने से पहले एक बात पूछनी है आपसे, आदमी किस हालत में सचमुच एक आदमी होता है? पूछो कुछ नहीं, जो कहना है कह डालो। सावित्री, यूं तो जो कोई भी एक आदमी की तरह चलता फिरता बात करता है वह आदमी ही होता है, पर असल में आदमी होने के लिए क्या जरूरी है कि उसमें अपना एक मादा, अपनी एक सॉरी पर असल में आदमी होने के लिए क्या जरूरी नहीं कि उसमें अपना एक मादा, एक शख्सियत हो। महेंद्रनाथ को सामने रखकर तुम इसलिए कह रही हो कि सावित्री, इसलिए कह रही हूं कि जब से मैंने उसे जाना है, मैंने हमेशा हर चीज के लिए उसे किसी ना किसी का सहारा ढूंढते पाया है, खास तौर से आपका। यह करना चाहिए या नहीं जुनेजा से पूछ लूं, वहां जाना चाहिए या नहीं जुनेजा से राय लूं, कोई छोटी से छोटी चीज खरीदनी है तो भी जुनेजा की पसंद से, कोई बड़े से बड़ा खतरा उठाना है तो भी जुनेजा की सलाह से, यहाँ तक कि मुझसे ब्याह करने का फैसला भी कैसे किया उसने, जुनेजा के हामी भरने के बाद। जुनेजा, मैं दोस्त हूँ उसका, उसे भरोसा रहा है मुझ पर।
सावित्री, और उस भरोसे का नतीजा कि आपने अपने आप पर उसे कभी किसी चीज के लिए भरोसा नहीं रहा। जिंदगी में हर चीज की कसौटी जुनेजा, जो जुनेजा सोचता है, जो जुनेजा चाहता है, जो जुनेजा करता है, वही उसे भी सोचना है, वह उसे भी, वही उसे भी चाहना है और वही उसे भी करना है। क्यों? क्योंकि जुनेजा तो एक पूरा आदमी है अपने में, और वह खुद वह खुद एक पूरे आदमी का आधा चौथाई भी नहीं है। तुम इस नजर से देख सकती हो इस चीज को, पर असलियत इसकी यह है कि सावित्री, मुझे उस असलियत की बात कर लेने दीजिए जिसे मैं जानती हूँ। एक आदमी है, घर बसाता है। क्यों बसाता है? एक जरूरत पूरी करने के लिए। कौन सी जरूरत? अपने अंदर के किसी उसको एक अधूरापन कह लीजिए, उसे भर लेने की, उसको भर सकने की जरूरत। इस तरह उसे अपने लिए, इस तरह उसे अपने लिए अपने में पूरा होना होता है कि नहीं दूसरों को पूरा करते रहने में ही जिंदगी नहीं काटनी होती। पर आपके महेंद्र के लिए जिंदगी का मतलब रहा है सिर्फ दूसरों के खाली खाने भरने की ही एक चीज है वह, जो कुछ भी दूसरे उससे चाहते हैं, उम्मीद करते हैं या जिस तरह वे सोचते हैं, उनकी जिंदगी में उसका इस्तेमाल हो सकता है। जुनेजा इस्तेमाल हो सकता है नहीं, इस काम के लिए कोई और कोई नहीं जा सकता, नहीं इस काम के लिए और कोई नहीं जा सकता, महेंद्र नाथ चला जाएगा। इस बोझ को और कोई नहीं ढो सकता, महेंद्र नाथ ढो लेगा। प्रेस खुला तो भी, फैक्ट्री शुरू हुई तो भी, खाली खाने भरने की जगह पर रहा महेंद्र नाथ और खाने भर चुकने पर महेंद्र नाथ कहीं नहीं। महेंद्र नाथ अपना हिस्सा पहले ही ले चुका है, पहले ही खा चुका है, और उसका हिस्सा कमरे के एक एक सामान की तरफ इशारा करती है, ये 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 दूसरे तीसरे चौथे दर्जे की घटिया चीजें जिनसे वह सोचता था उसका घर बन रहा है। जुनेजा, महेंद्र नाथ बहुत जल्दबाजी बरतता था इस मामले में, मैं जानता हूं, मगर वजह इसकी। सावित्री, वजह इसकी मैं थी, यही कहना चाहते हैं ना? वह मुझे खुश रखने के लिए यह लोहा लकड़ी जल्दी से जल्दी घर में भरकर हर बार अपनी बर्बादी की नींव खोद लेता था, पर असल में उसकी बर्बादी की नींव क्या चीज खोद रही थी, क्या चीज और कौन आदमी, अपने दिल में तो आप भी जानते होंगे। जुनेजा, कहती रहो तो मैं बुरा नहीं मान रहा, आखिर तुम महेंद्र की पत्नी हो और स्त्री। सावित्री आवेश में उसकी तरफ मुड़ती है, मत कहिए मुझे महेंद्र की पत्नी, महेंद्र भी एक आदमी है जिसका अपना घर बार है, पत्नी है। यह बात महेंद्र को अपना कहने वालों को शुरू से ही रास नहीं आई। महेंद्र ने ब्याह क्या किया आप लोगों की नजर में, आपका ही कुछ आपसे छीन लिया। महेंद्र अब पहले की तरह हंसता नहीं, महेंद्र अब दोस्तों में बैठकर पहले की तरह खिलता नहीं, महेंद्र अब वह पहले वाला महेंद्र रह नहीं गया। और महेंद्र ने जी जान से कोशिश की वह वही बना रहे किसी तरह, कोई यह ना कह दे कि जिससे कि वह अब पहले वाला महेंद्र रह ही नहीं गया। और इसके लिए महेंद्र घर के अंदर रात दिन छटपटाता है, दीवारों से सिर पटकता है, बच्चों को पीटता है, बीवी के घुटने तोड़ता है, दोस्तों को अपना फुर्सत का वक्त काटने के लिए उसकी जरूरत है।
यह हमारे समाज की सच्चाई है कि सरल शब्दों में मैं कहूँ कि अगर एक जो व्यक्ति है वो अपनी माँ की बात मानता है, माँ की सेवा करता है, माँ के लिए सब कुछ करता है, तो माँ भी स्त्री है और पत्नी भी स्त्री है, तो उसके लिए समाज में कहा जाता है श्रवण कुमार है, बहुत अच्छा बच्चा है। लेकिन वही इंसान अगर अपनी पत्नी की बीमारी में भी उसके लिए करे, अपनी पत्नी के काम करे, पत्नी के साथ समय व्यतीत करे, तो उसको कहते हैं जोरू का गुलाम। उसके दोस्त उसे जोरू का गुलाम कह के, समाज के लोग जोरू का गुलाम कह के उसे दबाते हैं। और अगर उनकी शादी नहीं हुई है, खाली है, उसका कोई काम नहीं करने, अधिक समय वह अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती के लिए नहीं दे पाते, तो कहते हैं कि शादी के बाद तो ये बिल्कुल ऐसा हो गया है, बीवी की सुनता है। इस तरीके के ताने उसे सुनाए जाते हैं और पुरुष इस अहम के कारण बात को समझ नहीं पाता और इसका इसका जो परिणाम होता है वह उसके दाम्पत्य जीवन में टकराव की स्थिति आ जाती है ना, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वो दोनों जगह पहले जैसा भी बना रहना चाहता है। लेकिन जब आपकी ज़िंदगी में शादी हो गई, बच्चे हो गए, आपकी ज़िंदगी की धुरी ही बदल गई, तो आप पहले जैसे नहीं रह सकते। और पुरुष पहले जैसे रहना चाहते हैं, तो इस चक्कर में लड़की तो अपना घर, अपनी परिवार, अपनी सहेलियां, अपना वातावरण, इच्छाएं तक सब चीज़ से समझौता कर लेती है और सबको छोड़कर एक नए वातावरण में आके पूरी तरीके से उस परिवार को अपनाने की कोशिश करती है। लेकिन पुरुषों के अंदर जो बचपन से पुरुषवादी समाज में जो भावनाएं भरी रहती हैं, वह दोनों जिंदगियों में सामंजस्य बैठाना चाहता है। जो लोग बैठा लेते हैं अच्छी बात है, और जो नहीं बैठा पाते उनकी स्थिति अंततः खराब ही होती है। अब सावित्री आगे जुनेजा पे बहुत तीखे, तीखा तीखा और बिल्कुल स्पष्ट सावित्री जुनेजा को सुना रही हैं। महेंद्र के बगैर कोई पार्टी जमती नहीं, महेंद्र के बगैर किसी की पिकनिक का मजा नहीं आता था। दोस्तों के लिए जो फुर्सत काटने का वसीला है वही महेंद्र के लिए उसका मुख्य काम है जिंदगी में, और उसका ही नहीं उसके घर के लोगों का भी वही मुख्य काम होना चाहिए। तुम फला जगह चलने के लिए इनकार कैसे कर सकती हो? फला से तुम ठीक से बात क्यों नहीं करती? तुम अपने को पढ़ी लिखी कहती हो, तुम्हें तो लोगों के बीच उठने बैठने की तमीज नहीं। एक औरत को इस तरह चलना चाहिए, इस तरह बात करनी चाहिए, इस तरह मुस्कुराना चाहिए। क्यों तुम लोगों के बीच हमेशा मेरी पोजीशन खराब करती हो? और वही महेंद्र जो दोस्तों के बीच दब्बू सा बना हल्के हल्के मुस्कुराता है, घर आकर एक दरिंदा बन जाता है। पता नहीं कब किसे नोच लेगा, कब किसे फाड़ खाएगा। आज वह ताप में अपनी कमीज को आग लगा लेता है, कल वह सावित्री की छाती पर बैठकर उसका सिर जमीन से रगड़ने लगता है। बोल बोल चलेगी उस तरह की जैसा नहीं, जैसा मैं नहीं चाहता हूँ। मानेगी वह सब जो नहीं कहता हूँ, पर सावित्री फिर भी नहीं चलती, वह सब नहीं मानती, वह नफरत करती है इस सबसे, इस आदमी के ऐसा होने से। वह एक पूरा आदमी चाहती है अपने लिए, एक पूरा आदमी।
गला फाड़ कर वह यह बात कहती है, कभी इस आदमी को ही वह आदमी, अपना आदमी बना सकने की कोशिश करती है, कभी तड़प कर अपने को इससे अलग कर लेना चाहती है। बहुत ही गहरे अर्थ को लिए हुए बात है दाम्पत्य जीवन से संबंधित। पर अगर उसकी कोशिशों से थोड़ा भी फ़र्क पड़ने लगता है तो इस आदमी में तो दोस्तों में इसका गम मनाया जाने लगता है। सावित्री महेंद्र की नाक में नकेल डालकर उसे अपने ढंग से चला रही है। सावित्री बेचारे महेंद्र की रीढ़ तोड़कर उसे किसी लायक नहीं रहने दे रही है, जैसे कि आदमी ना होकर बिना हाड़ मास का पुतला हो वह एक बेचारा महेंद्र। हाफती हुई चुप कर जाती है। बड़ी लड़कियाँ कुहनिया मेज पे रखे और मुट्ठियों पर चेहरा टिकाए पथराई आँखों से चुपचाप दोनों को देखती है। जुनेजा, बिना हाड़ मास का पुतला या जो भी कह लो तुम उसे, पर मेरी नज़र में वह हर आदमी जैसा एक आदमी है, सिर्फ़ इतनी ही कमी है उसमें। सावित्री, यह आप मुझे बता रहे हैं जिसने 22 साल साथ जी कर जाना है उस आदमी को। जुनेजा, जिया ज़रूर है तुमने उसके साथ जाना भी है उससे कुछ हद तक, लेकिन सावित्री हताशा से सिर हिलाकर, ओफ ओफ ओफ। जुनेजा, जो जो बातें तुमने कही हैं अभी वे गलत नहीं है अपने में, लेकिन 22 साल साथ जी कर जानी हुई बातें वे नहीं हैं। आज से 22 साल पहले भी एक बार लगभग ऐसी ही बातें मैं तुम्हारे मुँह से सुन चुका हूँ, तुम्हें याद है? सावित्री, आप आज ही की बात नहीं कर सकते, 22 साल पहले पता नहीं किस ज़िंदगी की बात है वह। जुनेजा, मेरे घर हुई थी वह बात, तुम बात करने के लिए ही खास आई थी वहाँ और मेरे कंधे पर सिर रखे देर तक रोती रही थी, तब तुमने कहा था कि सावित्री, देखिए उन दिनों की बात अगर छेड़ना भी चाहते हैं आप तो मैं चाहूँगी कि यह लड़की। जुनेजा, क्या हर्ज है अगर यह बात यही यही रहे तो यह लड़की, जब आधी बात इसके सामने हुई है तो बाकी की आधी बात इसके सामने ही होनी चाहिए। बड़ी लड़की उठने को होकर, लेकिन अंकल। जुनेजा, स्त्री से तुम समझती हो इसके सामने मुझे नहीं करनी चाहिए यह बात। सावित्री, मैं अपने ख्याल से नहीं कह रही थी। ठीक है आप कीजिए बात, कहती हुई कुर्सी पर बैठ जाती। बैठ बिन्नी। बड़ी लड़की भी उसी तरीके से बैठ जाती है। पुराने जीवन की यह बातें खुलने वाली हैं। उस दिन पहली बार मैंने तुम्हें उस तरह ढुलते देखा था जब तुमने कहा था कि सावित्री मैं बिल्कुल बच्ची थी तब तक अभी और बच्ची थी यह जो भी थी, पर बात बिल्कुल इसी तरह करती थी जैसे आज करती हो। उस दिन भी बिल्कुल इसी तरह तुमने महेंद्र को मेरे सामने उधेड़ा था, कहा था कि वह बहुत लिजलिजा और चिपचिपा सा आदमी है, पर उसे वैसा बनाने वालों में नाम तब दूसरों के थे। एक नाम था उसकी माँ का और दूसरा उसके पिता का। स्त्री, ठीक है, उन लोगों की भी कुछ कम then नहीं रही उसे ऐसा बनाने में, पर जुनेजा का नाम तब नहीं था ऐसे लोगों में। क्यों नहीं था, कह दूं ना यह भी। स्त्री, देखिए जुनेजा, बहुत पुरानी बात है, कह देने में कोई हर्ज नहीं। मेरा नाम इसलिए नहीं था कि सावित्री, मैं इज़्ज़त करती थी आपकी, बस इतनी सी बात थी। जुनेजा, तुम इज़्ज़त कह सकती हो उसे, पर वह इज़्ज़त किस लिए करती थी? इसलिए नहीं कि, कि आदमी के तौर पर मैं महेंद्र से कुछ बेहतर था तुम्हारी नज़र में, बल्कि सिर्फ़ इसलिए कि सावित्री की आपके पास पैसा बहुत था और आपका बहुत दबदबा था इन लोगों के बीच। जुनेजा, नहीं, सिर्फ़ इसलिए कि मैं जैसा भी था जो भी था महेंद्र नहीं था। सावित्री एकाएक उठती है, तो आप कहना क्या चाहते हैं कि? जुनेजा, उतावली क्यों होती हो, मुझे बात कह लेने दो। मुझसे उस वक्त तुम क्या चाहती थी मैं ठीक ठीक नहीं जानता, लेकिन तुम्हारी बात से इतना ज़रूर ज़ाहिर था कि महेंद्र को तुम तब भी वह आदमी नहीं समझती थी जिसके साथ तुम ज़िंदगी काट सकती थी। हालाँकि उसके बाद भी आज तक उसके साथ ज़िंदगी काटती आ रही हूँ। पुरुष मतलब जुनेजा, पर हर दूसरे चौथे साल अपने को उससे झटक लेने की कोशिश करती हुई, इधर उधर नजराते दौड़ती हुई कि कब कोई ज़रिया मिल जाए जिससे तुम अपने को उससे अलग कर सको। पहले कुछ दिन जुनेजा एक आदमी था तुम्हारे सामने, तुमने कहा है तब तुम उसकी इज़्ज़त करती थी, पर आज उसके बारे में जो सोचती हो वह भी अभी बता चुकी हो। जुनेजा के बाद जिससे कुछ दिन चकाचौंध रही तुम, वह था शिवजीत। एक बड़ी डिग्री, बड़े बड़े शब्द और पूरी दुनिया घूमने का अनुभव। वह असल चीज़ वही है, वह जो भी था और भी कुछ था, महेंद्र नहीं था। पर जल्द ही तुमने पहचानना शुरू कर दिया कि वह निहायत दोगला किस्म का आदमी है, हमेशा दो तरीके की बातें करता है। उसके बाद सामने आया जगमोहन, ऊँचे संबंध, जवान की मिठास, टिपटॉप रहने की आदत और खर्च की दरिया दिली। पर तीर की असली नोक फिर उसी जगह थी, उसमें जो कुछ भी था जगमोहन का सा था, महेंद्र का सा नहीं था। पर शिकायत तुम्हें उससे भी होने लगी थी, वह सब लोगों पर एक सा पैसा क्यों उड़ाता है, दूसरों की सख्त से सख्त बात को एक खामोश मुस्कुराहट के साथ क्यों पीछा पी जाता है। अच्छा हुआ वह ट्रांसफ़र होके चला गया यहाँ से, वरना। सावित्री, यह खामखा का ताना बाना क्यों बुन रहे हैं, जो असल बात कहना चाहते हैं वह क्यों नहीं कहते? जुनेजा, असल बात इतनी है कि महेंद्र की जगह इनमें से कोई भी आदमी होता तुम्हारी ज़िंदगी में तो साल दो साल बाद तुम यही महसूस करती कि तुमने गलत आदमी से शादी कर ली है। उसकी ज़िंदगी में भी ऐसे ही कोई महेंद्र, कोई जुनेजा, कोई शिवजीत या कोई जगमग मोहन होता जिसकी वजह से तुम यही सब सोचती, यही सब महसूस करती, क्योंकि तुम्हारे लिए जीने का मतलब रहा है कितना कुछ एक साथ होकर, कितना कुछ एक साथ पाकर और कितना कुछ एक साथ ओढ़कर जीना। वह उतना कुछ कभी तुम्हें किसी एक जगह न मिल पाता, इसलिए किसी जिस किसी के साथ भी ज़िंदगी शुरू करती तुम हमेशा इतनी ही खाली और इतनी ही बेचैन रहती। वह आदमी भी इसी तरह तुम्हें अपने आसपास सिर पटकता और कपड़े फाड़ता हुआ नज़र आता, और तुम सावित्री साड़ू के साड़ी के पल्लू को दांतों में लिए सिर हिलाती हँसी और रुलाई के बीच के स्वर, हाँ।
जुनेजा, तुम हंस रही हो? हाँ, पता नहीं हंस रही हूँ, शायद आप कहते रहिए। जुनेजा, आज महेंद्र एक कुढ़ने वाला आदमी है, पर एक वक्त था जब वह सचमुच हंसता था, अंदर से हंसता था, पर यह तभी था जब कोई उस पर यह साबित करने वाला नहीं था कि कैसे हर लिहाज से वह हीन और छोटा है। इससे, उससे, मुझसे, सभी से, जब कोई उससे यह कहने वाला नहीं था जो जो वह नहीं है वही वही उसे होना चाहिए और जो वह है। सावित्री, एक उसी उसको देखा है आपने इस बीच या उसके आसपास भी कभी किसी को देखा है, किसी के साथ कुछ गुजरते हुए देखा है? ऊपर वाले पैराग्राफ के बारे में बात करते हैं। देखिए, जुनेजा की सावित्री जुनेजा पर आक्षेप लगा रही है अपनी जिंदगी के कष्टों का, और जुनेजा उसे सावित्री पे उल्टा आक्षेप लगा रहा है कि अपने कष्टों की जिम्मेदार वह स्वयं है और महेंद्रनाथ के कष्टों की जिम्मेदार वह महेंद्रनाथ स्वयं है। अब सावित्री की पुरानी बातें याद करवा रहा है और यह इसमें पैराग्राफ में चीज आई है कि जो नहीं है वह ढूँढने की चाह वह महेंद्र में करती है। अगर कोई भी, जुनेजा कहता है कोई भी पुरुष तुम्हारी जिंदगी में आता तो भी तुम्हें शिकायत रहती। कहने का मतलब यह है। आपका बंटी में भी उपन्यास जब हमने पढ़ा उसमें भी यही बात थी दोबारा कि स्त्री और पुरुष हो या स्त्री हो या प्रकृति की कोई भी चीज को प्रकृति ने पूर्ण रूप से नहीं मिल बनाया है। यदि हम स्वयं अपने आप में पूर्ण होते तो प्रकृति को क्या जरूरत थी जोड़ा बनाने की, या इस तरीके से दाम्पत्य जीवन की ये जो सुंदर संरचना प्रकृति ने बनाई है, ईश्वर ने बनाया, ईश्वर कह लीजिए, प्रकृति कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, परम शक्ति कह लीजिए, तो ये इसीलिए है ताकि एक दूसरे की जो कमियाँ हैं उनको पूरा करते हुए या आगे बढ़ें। अब होता क्या है कि शादी के बाद एक दूसरे को अपनाने के बजाय, एक दूसरे के जो कमियाँ हैं उनको ढकने के बजाय उनको उजागर करने में, एक दूसरे पर आक्षेप करने में और लग जाते हैं। और फिर हमें लगता है कि अगर ये नहीं उससे शादी होती तो बेहतर है और उससे शादी होती तो बेहतर है। परिणाम स्वरूप वो कुछ नहीं पाता और ऐसे लोग अपना दाम्पत्य जीवन भी खराब करते रहते हैं। अपने पति में जो कमियाँ हो या अपनी पत्नी में जो कमियाँ हो उसकी पूर्ति बाहर से कर लेना जब आप चाहते हैं तो दाम्पत्य जीवन का सर्वनाश ही हो जाता है और वही यहाँ हुआ है। अब जुनेजा कुछ भी कहे या सावित्री कुछ भी कहे, कुल मिला के सावित्री की पूरी जिंदगी खराब हो चुकी है। अब उम्र के इस पड़ाव पर वो नई शुरुआत करने की सोच रही है लेकिन कर नहीं पाएगी। महेंद्र नाथ का भी अपना एक पक्ष है। चलिए आगे पढ़ते हैं। जुनेजा, वह भी देखा है, देखा है कि जिस मुट्ठी में तुम कितना कुछ एक साथ भर लेना चाहती थी उसमें जो भी था वह भी धीरे धीरे फिसलता गया है। सही बात है ना, अभी हमने इसी पे चर्चा करी और यही बात इसमें आगे है कि जो नहीं है उसे पाने की चाह में जो है उसे भी हम खोते जा रहे हैं। जीवन की बड़ी बड़ी खुशियाँ पाने के लिए हम जो हमें दैनिक जीवन में जो छोटी छोटी खुशियाँ हैं उनको भी खो देते हैं, उनको भी उत्सव नहीं मना पाते। बड़ा पाने की चक्कर में जो छोटी छोटी चीज़ें हमारे पास हैं, उसकी हमें कभी कद्र ही नहीं कर पाते और सारा जीवन एक मृग तृष्णा की भांति भागते भागते ही हमारा निकल जाता है। और जब बुज़ुर्ग हो जाते हैं, कुछ करने लायक नहीं, नहीं बचते, तब हमें लगता है कि जीवन हमारा यूँ ही गया है ना, हम कुछ कर ही नहीं पाए। कारण जो है उस पर तो ईश्वर ने जो अनुपम भेंट हमें दी है उस पर तो हमारा ध्यान नहीं जाता, और जो नहीं है उसका रोता रोते ही जिंदगी निकल जाती है। आगे बढ़ते हैं। तुम्हारे मन में लगातार एक डर समाता गया जिसके मारे कभी तुम घर का दामन थामती रही और कभी बाहर का, और कि वह डर एक दहशत में बदल गया जिस दिन तुम्हें एक बहुत बड़ा झटका खाना पड़ा अपनी आखिरी कोशिश में। किस आखिरी कोशिश में? जुनेजा, मनोज का बड़ा नाम था, उस नाम की डोर पकड़कर ही कहीं पहुँच सकने की आखिरी कोशिश में। पर तुम एकदम बौर आ गई जब तुमने पाया कि वह उतने नाम वाला आदमी तुम्हारी लड़की को साथ लेकर रातों रात इस घर से। बड़ी लड़की बिन्नी, ये आप क्या कह रहे हैं अंकल? मजबूर होकर कहना पड़ रहा है बिन्नी, तू शायद मनोज को अब भी उतना नहीं जानती जितना डॉट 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 यानी कि तेरी मम्मी जानती है। बड़ी लड़की हाथों में चेहरा छिपाए ढककर बैठती, ओह जुनेजा, जितना यह जानती है, इसलिए आज यह उसे बर्दाश्त भी नहीं कर सकती। ठीक नहीं है यह? बिन्नी के मनोज के साथ चले जाने के बाद तुमने एक अंधाधुंध कोशिश शुरू की, कभी महेंद्र को ही इस ओर झकझोरने की, कभी अशोक को ही चाबुक लगाने की, और कभी उन लोगों से धीरज खोकर कोई और ही रास्ता, कोई और ही चारा ढूंढ सकने की। ऐसे में पता चला जगमोहन यहाँ लौट आया है। आगे के रास्ते बंद पाकर तुमने फिर पीछे की तरफ देखना चाहा। आज कब, आज अभी बाहर गई थी ना, उसके साथ क्या बात हुई? आप समझते हैं आपको मुझसे जो कुछ भी जानने को, जो कुछ भी पूछने का हक हासिल है ना सही, पर मैं बिना पूछे भी बता सकता हूं कि क्या बात हुई होगी। तुमने कहा तुम बहुत बहुत दुखी हो आज। उसने कहा उसे बहुत बहुत हमदर्दी है तुमसे। तुमने कहा तुम जैसे भी हो अब इस घर से छुटकारा पा लेना चाहती हो। उसने कहा कितना अच्छा होता अगर इस नतीजे पर तुम कुछ वर्ष पहले ही पहुंच चुकी होती। तुमने कहा जो तब नहीं हुआ वह अब तो हो सकता है। उसने कहा वह चाहता है हो सकता है, पर आज इसमें बहुत सी उलझने सामने हैं, बच्चों की जिंदगी को लेकर, इसको उसको लेकर, फिर यह भी कि इस नौकरी में उसका मन नहीं लग रहा, पता नहीं कब छोड़ दे, इसलिए अपने को लेकर भी उसका कुछ तय नहीं है इस समय। तुम गुमसुम होकर सुनती रही और रूमाल से आंखें पोंछती रही। आखिर उसने तुमसे कहा कि तुम्हें देर हो रही है, अब लौट चलना चाहिए। तुम चुपचाप उठकर उसके साथ गाड़ी में आ बैठी। रास्ते में उसके मुंह से यह भी निकला कि शायद तुम्हें अगर रुपए पैसे की जरूरत हो इस वक्त तो वह। सावित्री, बस बस बस, जितना सुनना चाहिए था उससे बहुत ज्यादा सुन लिया आपसे मैंने। बेहतर यही है कि अब आप यहाँ से चले जाइए, क्योंकि जुनेजा, मैं जगमोहन के साथ हुई तुम्हारी बातचीत का सही अंदाजा लगा सकता हूँ, क्योंकि उसकी जगह मैं होता तो मैंने भी तुमसे यही सब कहा होता। वह कल परसों फिर फोन करने को कहकर तुम्हें घर के बाहर उतार गया तो मन में एक घुटन लिए घर में दाखिल हुई और आते ही तुमने बच्ची को पीट दिया। जाते हुए सामने थी एक पूरी जिंदगी, पर लौटने तक कुल हासिल। कुछ प्रश्नवाचक चिन्ह, उलझे हाथों का गिजगिजा पसीना और डॉट डॉट डॉट। सावित्री, मैंने आपसे कहा ना, बस सबके सब सबके सब एक से, बिल्कुल एक से हैं आप लोग, अलग अलग मुखौटे पर चेहरा चेहरा सबका एक ही है। जुनेजा, फिर भी तुम्हें लगता है कि तुम चुनाव कर सकती हो, लेकिन दाएँ से हटकर बाएँ, सामने से हटकर पीछे, इस कोने से हटकर उस कोने में क्या सचमुच कहीं कोई चुनाव नजर आया है तुम्हें? बोलो, आया है नजर कहीं? कुछ पल खामोशी जिसमें बड़ी लड़की चेहरे से हाथ हटाकर पलकें झपकाती उन दोनों को देखती है, फिर अंदर के दरवाजे पर खटखट सुनाई देती है। छोटी लड़की, दरवाजा खोलो, खोलो दरवाजा। क्या करना है मम्मा, खोलना है दरवाजा? रहने दे अभी से, लेकिन इस तरह बंद रखोगी तो। मैंने पहले भी कहा था मेरा घर है, मैं बेहतर जानती हूँ। खोलो खोलो। अंदर से कुंदी लगाने की आवाज, अब खुलवा लेना मुझसे भी। यानी कि इसी वार्तालाप के बीच जो उसकी छोटी लड़की है किन्नी, वो अंदर से भी कुंदी, जब वो बाहर से नहीं खोलते तो वो अंदर से कुंदी लगा लेती है। देखिए बहुत कम लाइनें हैं इसमें कि दाएँ से हटकर बाएँ, आगे से हटकर पीछे, लेकिन क्या कोई चुनाव, कुल मिला के हमारे पास चुनाव होता ही नहीं है। हम सिर्फ भ्रम की स्थिति में ही रह, भ्रम संशय की स्थिति में ही रहते हैं जब इस तरीके की परेशानियों में फंस जाते हैं। तुम्हारे बारे में जुनेजा, तुम्हारे बारे में तुम बेहतर जानती हो, कम से कम मानकर यही चलती हो, इसलिए बहुत कुछ चाहते हुए भी मुझे अब कुछ भी संभव नजर, नजर, नजर नहीं आता, और इसलिए फिर एक बार पूछना चाहता हूँ तुमसे, क्या सचमुच किसी तरह तुम उस आदमी को छुटकारा नहीं दे सकती? आप बार बार किस लिए कह रहे हैं यह बात? इसलिए कि आज वह अपने को बिल्कुल बेसहारा समझता है। उसके मन में यह विश्वास बिठा दिया तुमने कि वह सब कुछ होने के लिए, कुछ होने पर भी उसके लिए जिंदगी में तुम्हारे सिवा कोई चारा, कोई उपाय नहीं है। और क्या ऐसा इसलिए किया तुमने कि जिंदगी में और कुछ हासिल ना हो, हो ना हो, कम से कम यह नामुराद मोहरा तो हाथ में ही बना ही रहे, हाथ में बना ही रहे। क्यों क्यों आप और और बात करना चाहते हैं? अभी आप जाइए और कोशिश करके उसे हमेशा के लिए अपने पास रख लीजिए। इस घर में आना और रहना सचमुच हित में नहीं है उसके, और मुझे भी, मुझे भी अपने पास उस मोहरे की बिल्कुल बिल्कुल जरूरत नहीं है जो ना खुद चलता है और ना किसी और को चलने देता है। जुनेजा पल भर उसे देखते हुए हताश निर्णय के स्वर में, तो ठीक है वह नहीं आएगा, वह कमजोर है मगर इतना कमजोर नहीं, तुमसे जुड़ा हुआ है मगर इतना जुड़ा हुआ नहीं, उतना बेसहारा भी नहीं जितना वह अपने को समझता है। वह ठीक से देख सके तो एक पूरी दुनिया है उसके आस, आसपास। मैं कोशिश करूँगा कि वह आँख खोलकर देख सके। स्त्री, जरूर जरूर, इस तरह उसका तो उपकार करेंगे ही आप, मेरा भी इससे बड़ा उपकार जिंदगी में नहीं कर सकेंगे। जुनेजा, तो अब मैं चल रहा हूँ।
तुमसे जितनी बात कर सकता था कर चुका और बात अब उसी से जाकर करूँगा। मुझे पता है कितना मुश्किल होगा यह, फिर भी मैं बात करूँगा और उसके दिमाग में बिठा कर रहूँगा इस बार। लड़का बाहर से आता है, चेहरा काफ़ी उतरा हुआ है, जैसा कोई बड़ी सी चीज़ कहीं हार कर आया हो। क्या बात है अशोक, तू क्यों चला आया वहाँ से? लड़का बिना उससे आँखें मिलाए बड़ी लड़की की तरफ़ बढ़ जाता, उठ बिन्नी, अंदर से छड़ी निकाल कर दे जरा। छड़ी, वह किस लिए चाहिए तुझे? डैडी को स्कूटर रिक्शा से उतार लाना है, उनकी तबीयत काफ़ी खराब है। डैडी लौट आए हैं तो आ ही गया वह आखिर। लड़का हाँ आ ही गए। पुरुष चा, पुरुष जुनेजा के चेहरे पर व्यथा की रेखाएँ उभर आती हैं, उसकी आँखें स्त्री से मिलकर झुक जाती हैं, स्त्री एक कुर्सी के पीठ थामे चुप खड़ी रहती है, शरीर में गति दिखाई देती है तो सिर्फ़ सांस के आने जाने की। बड़ी लड़की जल्दी से निकाल दे छड़ी, क्योंकि बड़ी लड़की अभी दे रही हूँ। किन्नी दरवाज़ा खोल जल्दी से, नहीं खुलेगा दरवाज़ा। बड़ी लड़की तेरी शामत तो नहीं आई, कह रही हूँ खोल जल्दी से, आने दो ना शामत, दरवाज़ा नहीं खुलेगा, ज़ोर से खटखटाती है किन्नी। सहसा हाथ रुक जाता है, बाहर से ऐसा शब्द सुनाई देता है जैसे पाँव फिसल जाने से किसी ने दरवाज़ा का सहारा लेकर अपने को बचाया हो। जुनेजा, ये कौन फिसला है ड्योढ़ी में? लड़का डैडी ही होंगे, उतर कर चले आए होंगे ऐसे ही। दरवाजे से निकलता है, आराम से डैडी, आराम से। पुरुष एक नज़र स्त्री पर डालकर दरवाजे से निकलता, संभल कर महेंद्रनाथ संभल कर। प्रकाश खंडित होकर स्त्री और बड़ी लड़की तक सीमित रह जाता है। स्त्री स्थिर आँखों से बाहर की तरफ़ देखती है, अहिस्ता से कुर्सी पर बैठ जाती है। बड़ी लड़की एक बार उसकी तरफ़ देखती है, फिर बाहर की तरफ़ हल्का मातमी संगीत उभरता है, जिसके साथ उन दोनों पर प्रकाश मध्यम पड़ने लगता है। तभी लगभग अंधेरे में लड़के की बाह थामे पुरुष एक सी, एक ही धुंधली आकृति अंदर दिखाई देती है। लड़का देखकर, डैडी देखकर उन दोनों के आगे बढ़ने के साथ संगीत अधिक स्पष्ट और अंधेरा और अधिक गहरा हो जाता है। इसी के साथ हमारा नाटक आज यहाँ संपन्न हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और सारे लोग कैसे रह जाते हैं? सारे लोग, सारे पात्र कैसे हैं इस नाटक के? आधे अधूरे। इस नाटक के साथ ही शायद निम्न मध्यम वर्गीय समाज में या किसी भी समाज में देखिए, पति पत्नी का संबंध हम सोचते हैं कि पैसे पे निर्भर है, पैसे पे निर्भर नहीं है। बड़ी बड़ी जो बहुत पैसे वाले लोग हैं, जो दिन रात बाहर घूमते हैं, पार्टियाँ करते हैं, जिनके पास ऐशो आराम के भी सारे साधन हैं, हम उन्हें देखते हैं, उनके बारे में जब पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं उन पे भी खालीपन है, जिसे वो कहीं अन्यंत्र बाहर जाके ढूंढना पूरा करना चाहते हैं, पूरा कर नहीं पाते और इसी क्रम में सभी लोग आधे अधूरे रहते हैं। हर व्यक्ति में कुछ कमियाँ हैं और उनकी पूर्ति बाहर नहीं हो सकती। हमें पहले स्वयं को बदलना चाहिए और तभी किसी दूसरे से बदलने की आशा करनी चाहिए। जुनेजा ने बहुत सारे आरोप स्त्री सावित्री पर लगाए, सावित्री ने बहुत सारे आरोप जुनेजा पर लगाए। सावित्री का पिटना सारा कुछ और सावित्री के चरित्र को भी हमने देखा।
इन सब के बारे में आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है, कमेंट बॉक्स में आप अवश्य लिखिए। आपके समझ से सावित्री गलत है, यहाँ पे महेंद्र नाथ गलत हैं, कौन सा पात्र गलत है, कौन से पात्र ने आपको प्रभावित किया, इस नाटक से संबंधित आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में आप अवश्य लिखें। साथ ही आपके आसपास हिंदी विषय से तैयारी करने वाला जो भी विद्यार्थी हो उनके साथ अधिक से अधिक इस चैनल को पे उपलब्ध वीडियो को आप शेयर करें। आप हिंदी विषय से किसी भी राज्य से हो, किसी भी परीक्षा, चाहे N V S, D triple S B की वैकेंसी अभी आई हुई है, K V S, R P S C, U P T G T, P G T की तैयारी कर रहे हो तो यह चैनल आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा। प्लेलिस्ट में उपलब्ध विषय सामग्री को आप देखें और अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करें। आइए मिलते हैं किसी अन्य नई रचना के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।